नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने @currentheaven के यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं कि CTET में CTET के रिजल्ट कब तक आएंगे और normalisation प्रोसेस इस बार देखने को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। आप लोग अंत तक जुड़े रहिए। CTET के बेस पर आप कौन-कौन से एग्जाम दे सकते हैं उसके विषय में भी थोड़ा चर्चा करेंगे और इस विषय पर फुल चर्चा के लिए एक वीडियो बनाएंगे। CTET और UPTET में क्या डिफरेंसेस हैं, उसमें क्या आपको प्रॉफिट होगा और किस प्रकार से हानियाँ भी देखने को मिल सकती हैं। दोनों में से किसी एक में अधिकतम प्रॉफिट होगा वो अंदाज़ा आप लगा सकते हैं, अन्यथा मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। <clears throat> देखिए, CTET 2022 और 23 को 23 का जो एग्जाम है, 2022 वाला जो चल रहा है एग्जाम, यह 7 फरवरी यानी कि 7 फेब को यह खत्म हो जाने वाला है। 7 फरवरी को यह एग्जाम क्लोज होगा, एग्जाम फिनिश हो जाएंगे। अभी फ़िलहाल में तीसरा फेज यह स्टार्ट है। अब यह इसमें आपको पता है कि कई सारे फेज हमको देखने को मिले, मतलब 3 से 4 जितने भी फेज हमको देखने को मिल रहे हैं, उन सारे फेज के जो, अ, क्वेश्चन हैं, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं हार्ड आ रहे हैं किसी शिफ्ट में, किसी शिफ्ट में बहुत ज़्यादा, अ, हल्के भी हैं, है ना। तो इस चीज़ को देखते हुए सारी प्रक्रिया मैं आपको समझाऊंगा। देखिए, पहले मैं रिजल्ट की बात कर लेता हूँ। जो रिजल्ट का प्रोसेस है, जो रिजल्ट अभी आपको पता है 7 फरवरी को आपके एग्जाम खत्म होंगे। 7 फरवरी से याद रखना बच्चों कि 10 दिन बाद, प्रशिक्षु 10 दिन बाद आपके आंसर की रिलीज हो सकते हैं, आंसर की आपके आ सकते हैं। जो आंसर की हैं वो आपके 10 दिन बाद आपको देखने को मिल जाएंगे, यानी कि 7 फरवरी आपको एग्जाम खत्म होंगे। और 7 से अगर मैं 10 दिन भी जोड़ूं तो मान सकते हैं 15 से लेकर 18 के बीच में आपके आंसर की रिलीज हो जाएंगे, या फिर 20 भी जा सकता है। तो मैक्सिमम मैं मान सकता हूँ 15 से, मतलब एक हफ्ते से लेकर 2 हफ्ते के बीच में, यानी कि 15 से 20 तक आपके रिलीज हो जाएंगे आंसर की। आप आंसर की वहाँ पे देख चेक कर पाएंगे। कुछ ऑब्जेक्शन के लिए टाइम आपको दिया जाएगा, उसमें आप ऑब्जेक्शन करेंगे, कुछ क्वेश्चन गलत होंगे, कुछ जो भी उस पर आपत्तिजनक जो आप क्वेरी करोगे, जो आप ऑब्जेक्शन करोगे, उसके लिए आपको समय दिया जाएगा। फिर इसके बाद इनका फाइनल जो रिजल्ट आएगा वह मैक्सिमम मान लीजिए मिड मार्च में, जो मिड होगा, मिड मार्च यानी कि 15 मार्च से लेकर 30 जनवरी फरवरी, यानी 28 की फरवरी है इस बार, तो आप समझ सकते हैं कि यानी 15 से लेकर 30 मार्च तक आपको ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं कि आपके रिजल्ट अनाउंसमेंट हो जाएं, है ना। उसके बीच में ही 15 से लेकर 30 के बीच में आपके रिजल्ट अनाउंसमेंट हो जाएंगे CTET का। अब एक फंडा यहाँ पर यह फंस रहा है कि क्या normalisation होगा या नहीं होगा। तो देखिए, पिछली बार की अगर मैं बात करूं आपसे, तो पिछली बार हमको देखने को मिला था और इसी वजह से ही रिजल्ट डिले हुआ था। वो अपने अपने बातों पर अमल नहीं हो पा रहे थे। आजकल आजकल 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, इस तरह करते करते लास्ट तक यह रियलाइज हो गया हम लोग को कि अब सीबीएसई भी झूठ बोलने लगी है, तो इसके बात पर विश्वास ना करो, जब रिजल्ट आएगा तब हम लोग देख लेंगे। इस बात को फाइनली हम सभी लोग जो भी बच्चे थे, प्रशिक्षु थे, सारे टीचर्स थे, यह उनको रियलाइज हो गया कि अब इसके ऊपर भी विश्वास नहीं किया जाना है, क्योंकि सीबीएसई पहली बार ऐसा कारनामा कर रही थी, अपने अटल, मतलब अपनी बातों पर अटल नहीं थी, वह बार बार अपनी बातों से हट रही थी, मुकर रही थी। 10 दिन बाद रिजल्ट आएगा, एक हफ्ते के अंदर आ जाएगा आने वाले। तो इस प्रकार से वो रिजल्ट करते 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 आपके डेढ़ से दो महीने डिले की थी। तो क्योंकि उस समय normalisation का प्रोसेस नहीं था, है ना, तो बाद में जब उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया, देखा कि पेपर का लेवल जो है किसी शिफ्ट में हार्ड था, किसी किसी शिफ्ट में जो लो पेपर था, आसान पेपर थे, इजी और हार्ड पेपर थे, तो उसका एक लेवल उन्होंने तय किया। फिर उसके बाद उन्होंने normalisation का प्रोसेस जो है एक्सेप्ट किया। तो इस बार भी यही देखने को मिलेगा। जैसा कि कुछ बच्चे कह रहे थे ग्यारह तारीख वाला, ग्यारह जनवरी वाला जो पेपर था काफ़ी हार्ड था अदर शिफ्टों से, और तेरह वाला आसान था, और सत्रह वाला भी आसान था, और अठारह वाले थोड़े से डिफिकल्ट आ गए थे। उसमें एनसीईआरटी के कुछ पार्ट देकर जो कि आपको अलग से दे दिया था, जो कभी पूछा ना था उसको पूछा था। इस तरह की चीज़ें जो देखने को मिली मुझे कि अब यह बात हम आप, आप समझ रहे हैं कि पेपर कौन सा हार्ड था, कौन सा लो था, कौन सा इजी था। तो इस बात को अगर सीबीएसई पे एक्सेप्ट करती है कि हाँ कुछ शिफ्ट के पेपर हार्ड थे, कुछ शिफ्ट के पेपर एक तरह से आसान थे, इजी थे, जब वो एक्सेप्ट करेगी उस आधार पे वो तय करेगी फिर कि normalisation करना है कि नहीं करना है। ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए हमें, क्योंकि हम आप अब नहीं तय कर सकते कि normalisation होगा कि नहीं होगा। देखिए मेरे मेरे बच्चे, एक बात आप ध्यान देना, जब पिछली बार जब normalisation नहीं हुआ था उसके पहले किस कि बहुत सारे बच्चों का जो जनरल रैंक में थे, जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते थे, उनका 89 मार्क्स आया था। 89 कितनों का था, कितनों का 88 था। तो ये दोनों, यह प्रशिक्षु पास हो गए थे और खुश भी हो रहे थे कि हाँ दो नंबर मेरा normalisation में बढ़ गया। अब उसके पहले रो रहे थे कि मेरा नहीं बढ़ा है, मैं एक नंबर से दो नंबर से लटक गया। बाद में पास हो गए थे। हो सकता है इनके शिफ्ट के पेपर हार्ड आए हों, इस वजह से यह पास हो गए। तो इस तरह की चीज़ें सिचुएशन देखने को मिल सकती हैं। एक बच्चा था, एक भाई थे मेरे, उन्होंने भी मुझे बताया था उस समय, उनका 80 मार्क्स था, 80 मार्क्स था, बाद में उनके दो नंबर बढ़े थे क्योंकि वो ओबीसी से बिलोंग करते थे, इस वजह से वो पास हो गए। इस तरह की बातें हमको देखने को मिल सकती हैं इस बार भी, अगर सीबीएसई एक्सेप्ट करती है कि हाँ पेपर हार्ड आया था किसी शिफ्ट का, किसी शिफ्ट का इजी था, तो वो सबको इक्विवेलेंट करने के लिए normalisation प्रोसेस अपनाती है। ये कैसे होता है किसी को नहीं पता, किस आधार पर वो लोग सेट करते हैं, लेकिन normalisation का मतलब हम लोग यही समझते हैं कि हार्ड शिफ्ट और इजी शिफ्ट को बराबर दर्जा दे देना, बस ये चीज़ दिमाग में रख लेना है। अब देखिए नेक्स्ट CTET कब होगा, इतना तो जग जाहिर है कि इस बार में भी सीबीएसई बोल भी चुकी है कि CTET मैं एक ही बार करा पाऊंगा, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम होने लगे हैं जिसमें कि प्रोसेसिंग यानी कि जो हमें नंबर ऑफ फैकल्टी चाहिए वो हमें अधिकतम चाहिए, नंबर ऑफ फैकल्टी हमारे पास नहीं होता है, इस वजह से मैं एक ही बार एग्जाम करा पाऊंगा। यह बात सीबीएसई द्वारा बोला गया था पिछली बार, इस वजह से उन्होंने नकार दिया था कि जुलाई का इसी वजह से हम एग्जाम नहीं करा पाए। तो इस बार भी मे बी कम पॉसिबिलिटी होगा कि जुलाई के एग्जाम कराएं, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं कराएंगे, है ना, मैं भी पूरा का पूरा मैं कह दूँ मेरे तरफ से तो 90% है कि ये एग्जाम नहीं कराएंगे, 10% एक्सेप्शन में लेकर चलते हैं, क्योंकि मूड कब इनका घिसक गया भाई कोई नहीं जानता। और लेकिन एक तो बात तय है कि दिसंबर वाला जो इस समय एग्जाम चल रहा है दिसंबर टू जनवरी, तो ये एग्जाम निश्चित होगा, इस बार भी होगा, 2023 में भी होगा, दिसंबर टू जनवरी के बीच में। तो एक साल में मतलब एक दिन में, दो दिन में, एक महीने में तैयारी नहीं होती किसी चीज़ की, किसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है किसकी एफिशिएंसी कम है।
यह उस कैंडिडेट के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जो बच्चे चाहते हैं कि मैं थोड़ा सा, जो सोच रहे हैं मैं थोड़ा सा कमज़ोर हूँ, सी बी CTET में मैं पहली बार दे रहा हूँ, नहीं देखा हूँ पेपर, तो आपको ऐसा नहीं करना है। अब तो सबके लिए अलाउ हो गया है, तो आप अभी से तैयारी करना शुरू कर दो जो CTET देना चाहते हैं, ठीक है ना। अब दूसरी तरफ CTET से क्या क्या फ़ायदे हैं, मतलब कौन कौन से एग्जाम आप दे सकते हो। देखिए, आप डी एस एस बी एग्जाम दे सकते हो जो दिल्ली दिल्ली सबऑर्डिनेट द्वारा कराया जाता है। मैक्सिमम बहुत ही ज़्यादा स्टेटस काफ़ी अच्छा इसका रहता है। और इसमें बहुत सारे ऐसे भी एग्जाम होते हैं जो कि गेस्ट फैकल्टी के रूप में दिल्ली में, तो उसको भी आप दे सकते हो। उसमें थोड़े से हमें परेशानियां तो होती हैं, लेकिन आप जब बहुत ज़्यादा इमरजेंसी होती है तो बच्चे दे लेते हैं, है ना, तो आप दे सकते हो उसको, लेकिन यूपी टेट के बेस पे नहीं दे पाओगे। और CTET के बेस पे मैं बता देता हूँ, आप आने वाला जो समय, अब तो नई शिक्षा नीति जो लगी है ना, उसके द्वारा आप अगर कहीं प्राइवेट भी पढ़ाने जाओगे, अच्छे स्कूल में, कॉन्वेंट भी स्कूल में, जिस प्रकार से हम पढ़ाते हैं, मतलब पढ़ाना स्टार्ट कर, हो गया है, तो उसमें आप देखोगे कि उसमें मैक्सिमम फीस, अच्छी खासी फीस होती है, twenty five thousand plus, twenty plus ऐसे फीस होते हैं स्टार्टिंग में। तो वहाँ पे भी CTET अलाउ हो जाने वाला, मतलब हो जाएगा, और वो लोग मतलब इस नई शिक्षा नीति में कर ही देंगे ये चीज़ें, उसमें साफ साफ मेंशन है। तो नई शिक्षा नीति के द्वारा आपको CTET को बहुत ज़्यादा फोकस करके पढ़ने हैं, ये चीज़ दिमाग में रख लेना। जिनका एग्जाम नहीं हुआ है वो बिल्कुल अटेंशन हो जाए यहाँ पे। और CTET के बेस पर आप kvs दे सकते हो, जो भी आया हुआ है फिर आएगा। इस बार डिले इस वजह से हुआ था क्योंकि बीच में दो साल कोरोना ने परेशान किया था, इस वजह से तीन साल बाद हमको देखने को मिला। तो मे बी इस बार इस बार डेढ़ साल बाद फिर से हमको kvs देखने को मिलेगा। एनवीएस जो नवोदय द्वारा कराया जाता है, और ये स्टेट जो सुपर टेट है केवल उत्तर प्रदेश में ही नहीं, अनेक राज्यों में द्वारा कराया जाता है। तो कुछ राज्य इसको जो CTET को इनवैलिड दे दी, मतलब कि हाँ CTET के बेस पर हम नहीं कराएंगे भाई, आपको हमारे राज्य का टेट देना पड़ेगा। लेकिन अभी यूपी टेट में ऐसा कुछ नहीं हुआ है, तो यूपी टेट पे आप यूपी टेट अगर आप ना भी पास होते हैं इसके पहले, मतलब यूपी टेट आने से पहले CTET अगर आपने पास कर लिया है तो स्टेट अगर आ जाता है तो आप इसमें बैठ सकते हैं, एलिजिबल हैं। ठीक है, ये सारी बातें रही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। यूपी टेट और सुपर टेट के जो क्लासेस स्टार्ट हैं, जो यहाँ पे उपलब्ध हैं, उसे आप पूरा फुल फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। धन्यवाद।